नमस्कार दोस्तों, जैसे कि कई बार क्या होता है, हमें कोई link मिलता है और हम देखते हैं, उस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद एक फॉर्म हमारे सामने आ जाता है, जैसे कि ये, और इस फॉर्म में कुछ डाटा भरने के लिए रिक्वेस्ट होती है। तो जैसे कि ये फॉर्म है, ये है student info ABC school student tour permission form. तो ये एक स्कूल की तरफ से पेरेंट्स से परमिशन लेने के बारे में फॉर्म बनाया गया है। तो इसमें हम देखते हैं यहाँ पर स्टूडेंट का नाम जैसे कि ए लिख देते हैं, पे फादर का नेम हम बी लिख देते हैं और परमिशन के बारे में हम लिखेंगे do you want to send your child to for tour, तो हम यस कर देते हैं, सबमिट को दबाएंगे तो तो your response has been recorded. तो
यह प्रोफार्मा मान लीजिए कुछ लोगों के द्वारा भरा गया है, तो भरने के बाद हम इस डाटे को Excel के रूप में यहाँ पर ऐसे प्राप्त कर सकते हैं और इसमें एडिट कर सकते हैं और इसको हम डाटे को कंप्यूटर पर ऑफलाइन सेव भी कर सकते हैं। जैसे कि Excel में सब मेनू होते हैं, वैसे ही ऑनलाइन google sheet में मेनू है। तो हम सेव करने के लिए डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और हम इसको पीडीएफ में, Excel में और किसी फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। How to do this, ये सब कैसे होता है जानने के लिए Sanchu techno चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब बटन को दबाएं, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो पहले मिल सके। तो सबसे पहले हम गूगल पे जाएंगे, गूगल पे हम टाइप करेंगे google form और एंटर क्लिक करेंगे। तो हमारे सामने ये Google form free online survey आ जाएगा। क्लिक करने के बाद ये पेज होगा हमारे सामने। यहाँ पर हम Google go to Google form पर क्लिक करेंगे। ये एक बेहतरीन गूगल की फीचर है, इसके द्वारा survey भी किया जा सकता है, quiz किया जा सकता है और डाटा को कलेक्ट किया जा सकता है। अब ये पेज हमारे सामने है। अब यहाँ पे है फर्स्ट ब्लैंक, जिससे कि हम एक नया फॉर्म तैयार कर सकते हैं। क्लिक करेंगे, हमारे सामने ये विंडो आएगी। यहाँ पर हम अनटाइटल फॉर्म, फॉर्म का टाइटल फिल करेंगे <clears throat> जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार। हम यहाँ एक स्कूल के बारे में फॉर्म बनाएंगे कि बच्चों के पेरेंट्स से परमिशन लेनी है कि टूर पे भेजा जाए या नहीं। तो इसमें है student info, students tour permission के बारे में हम फॉर्म बना रहे हैं।
तो यहाँ हम इसमें हम क्वेश्चन टाइप कर देंगे student name, name of student, और एक और ऑप्शन डालेंगे बच्चे के पिता का नाम, father name, name of father या स्टूडेंट्स फादर नेम, और हमें इसमें ऑप्शन डाल देंगे उनका नाम। अब हम एक और ऑप्शन तैयार करते हैं, इसमें लिख देते हैं do you want to send your student your children child for tour, और इसमें हम परमिशन यस और नो टाइप कर देते हैं, यस और दूसरे में नो कर देते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल छोटा समझाने के लिए बिल्कुल सिंपल तरीके से छोटा सा फॉर्म बनाया गया है। हम इसको बहुत लेंथी जैसे हमारी रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार बना सकते हैं, क्वेश्चन की मल्टीपल, और ये link इस बनाने के बाद इसकी हम link कैसे क्रिएट करें उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो ये फॉर्म हमारा बन चुका है। उसके बाद हमने यहाँ पर दोबारा से google form खोलने के बाद ये सेंड फॉर्म हमारा तैयार है। तैयार करने के बाद हम सेंड पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे ये हमारा link है इस फॉर्म का। इसको कॉपी करके हम इसको मेल भी कर सकते हैं और किसी को सेंड कर सकते हैं डायरेक्ट यहाँ से। तो इसको हम व्हाट्सअप से, मेल से, किसी भी तरीके से सेंड कर सकते हैं। और जैसे कि ये हमारे देखिए हमारा फॉर्म, और इस पर एंट्री करने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक किया जाएगा और हमारा इसका डाटा हमारे पास कलेक्ट हो जाएगा as a Excel Excel sheet के रूप में। तो जैसे कि मैं ये एक फॉर एग्जांपल फॉर्म फिल कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने बच्चे का नाम राम लिख दिया और फादर का नेम मैं यहाँ श्याम लिख देता हूँ और परमिशन के बारे में यहाँ मैं यस कर देता हूँ और सबमिट पे क्लिक करता हूँ। और ऐसे ही मैंने चार पांच एंट्रियाँ की है और इसको हम अब एक्सेल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं एंट्री होने के बाद, अब हम वो सीखेंगे। हमने दोबारा से फिर google form किया, गो टू google form पे क्लिक करेंगे और ये वही पेज हमारे सामने होगा। अब हम उसी फॉर्म पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर रेस्पॉन्स रेस्पॉन्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस आइकन को <coughs> एक्सेल आइकन को क्लिक करेंगे तो ये as a google sheet open हो जाएगा हमारे सामने, जैसे कि आप देख रहे हैं। अब हम इसको हमारे कंप्यूटर पर ऑफलाइन सेव कर सकते हैं। डाउनलोड पे click, Microsoft Excel sheet click, और ये हमारे कंप्यूटर पर सेव हो जाएगा। और हम दूसरे फॉर्मेट भी यूज़ कर सकते हैं जैसे हमारी ज़रूरत हो। तो <clears throat> मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें, शेयर।